Good morning students, hello, good evening, good afternoon. जब भी आप लोग देख रहे हैं chemistry क्लास, तो हम लोग chemistry क्लास में हैं, आपका स्वागत है। हम लोग इससे पहले कर चुके हैं ऑर्गेनिक chemistry का मैं वीडियोस डाल चुका हूं और आप लोगों ने उसको पसंद किया है, आप लोगों को अच्छा लगा है। जिन्होंने नहीं देखा है प्लीज़ उसको देखें और सीखें, और chemistry सीखने के लिए पेन पेपर लेकर ज़रूर बैठें। The LALIT MISHRA SHOW में आपका स्वागत है और मैं LALIT MISHRA, आप लोगों का chemistry फैकल्टी। तो यहाँ पर हम लोग chemistry को अच्छी तरह से सीखेंगे, पेन पेपर लेकर बैठेंगे और आप लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, शेयर करें अपने दोस्तों में, जिससे मुझे भी प्रोत्साहन मिले और मैं ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी तरह से आप लोगों को यहाँ पर डील कर पाऊँ, हर एक चीज़ आप लोगों को प्रोवाइड कर पाऊँ। तो आप लोग खुद ही एनर्जेटिक हैं, तो चलिए पूरी एनर्जी के साथ हम लोग शुरू करते हैं chemistry. तो हम लोग कर रहे हैं आज physicalchemistry, उसका चैप्टर नंबर 2 जो कि हमारा है solutions. और इसमें जो हमें टॉपिक्स कवर करना है इस वीडियो के अंदर, इस वीडियो के अंदर introduction and types of solution देखना है, concentration को एक्सप्रेस करने के मेथड्स देखने हैं, एंड then solubility को कवर करना है। तो हम लोग शुरू करते हैं इंट्रोडक्शन। solutions है क्या? solutions हम लोग समझ लेते हैं कि एक मिक्सचर है, बिल्कुल ये मिक्सचर है टू और मोर कंपोनेंट्स का, टू और मोर कंपोनेंट्स का ये मिक्सचर है, but it is homogeneous mixture. Solutions are homogeneous mixtures. What do you mean by homogeneous mixtures? Homogeneous mixtures का क्या मीनिंग है? नाम ही यहाँ पर टर्म आया है बेटा होमोजीनियस। होमोजीनियस का मीनिंग, होमो मीन्स होता है इक्वल एंड जीनियस कॉम्पोजिशन कहा जाता है। होमोजीनियस का मीनिंग हो गया इक्वल कॉम्पोजिशन। जब पूरे पूरे सॉल्यूशन में हर एक चीज़ इक्वली डिसॉल्व होता है, उसमें हमें कोई डिस्टिंग्विशिंग लेयर्स नहीं दिखाई पड़ता है, डिस्टिंग्विशिंग फेज नहीं दिखाई पड़ता है, तो उसको कहते हैं होमोजीनियस। तो कई बार तो हमें दिखाई नहीं पड़ता है डिस्टिंग्विशिंग, लेकिन डिस्टिंग्विशिंग उसमें होती है, अ, फेजेस में। तो इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि हर एक जगह पार्टिकल का नंबर इक्वल होना चाहिए। होमोजीनियस का मीनिंग, जैसे हमने यहाँ पर कोई लिक्विड लिया है, जैसे वाटर लिया है, वाटर में जब शुगर को मिक्स करते हैं, इसमें जब हम शुगर को मिक्स करते हैं तो यदि हमने उसको टेस्ट कर लिया है खुद, तो दूसरों को भी उतना ही मीठा लगेगा, इसका हम अंदाज़ा करते हैं।
क्यों? क्योंकि हमने जो इसका पोर्शन पिया है, टेस्ट किया है, उसमें जितने पार्टिकल शुगर के थे पर वॉल्यूम, उतने ही पार्टिकल दूसरों को भी लगेगा और उसको भी उतना ही मीठा लगना है। तो ये शो कर रहा है कि होमोजीनियस मिक्सचर है ये। यही होमोजीनियस मिक्सचर होता है जब पार्टिकल का नंबर अलग-अलग होता है। आप कहोगे सर उसको उतना मीठा नहीं लगा तो, तो उसके जीभ खराब होंगे, हो सकता है उसका जीभ टेस्ट नहीं लेता हो, उसमें आपको कोई टेंशन नहीं करना, आपको जितना मीठा लगा उतना मीठा उसको लगना चाहिए। ये तो फिजिकल बिहेवियर है। तो डन, चलिए आपके गेस्ट लोग ऐसे हों तो I don't care. तो यहाँ पर शुगर सॉल्यूशन, वाटर में सॉल्ट का सॉल्यूशन, ये सब क्या होगा? होमोजीनियस होगा। लेकिन वहीं पर क्या हम इसके अंदर डस्ट डालेंगे, डस्ट का मिक्सचर करें तो क्या वो होमोजीनियस होगा? तो नहीं। आप देखेंगे डस्ट के पार्टिकल कहीं पर बहुत ज़्यादा है, कहीं पर उस बहुत कम है पूरे वाटर के अंदर, और कहीं पर थोड़ा ज़्यादा और कम के बीच में है, और नीचे जब देखेंगे तो यहाँ तो बहुत ज़्यादा है। तो यानी यहाँ पर अलग-अलग फेजेस बनते हैं। तो इसी वजह से इनको हेट्रोजीनियस कहा जाता है। तो हमें तो अपने स्टडी को फोकस करना है होमोजीनियस सॉल्यूशन, यानी सॉल्यूशन पर, यानी जो कि होमोजीनियस मिक्सचर है। हेट्रोजीनियस जिसमें अलग-अलग फेजेस हैं, इस चैप्टर के अंदर उसको कवर नहीं करना है। तो अब हम लोग बात करते हैं, आगे बढ़ते हैं कि सॉल्यूशन कितने कैटेगरी का हो सकता है, कितने टाइप का हो सकता है। तो हमने देख लिया है होमोजीनियस, हेट्रोजीनियस जो मिक्सचर है उसमें से होमोजीनियस हमारा होता है सॉल्यूशन। अब सॉल्यूशन हम दो, कम से कम दो कंपोनेंट तो होने चाहिए, तो उसमें क्या केसेज होगा इसके बारे में स्टडी कर रहे हैं। तो नंबर ऑफ कंपोनेंट्स के बेसिस पर हम सॉल्यूशन को कैटेगराइज कर सकते हैं, क्लासीफाई कर सकते हैं। एक हम ले सकते हैं बेटा बाइनरी सॉल्यूशन, नाम ही है बाई, बाई मीन्स दो। जब ओनली टू कंपोनेंट हो तो उसको कहेंगे binary solution. Only two substances हो तो उसको कहेंगे बाइनरी सॉल्यूशन। इसी में हम ले सकते हैं टर्नरी सॉल्यूशन, जब थ्री कंपोनेंट्स हो तो उसको हम टर्नरी सॉल्यूशन कहेंगे बच्चों। तो थ्री कंपोनेंट में टर्नरी सॉल्यूशन और टू कंपोनेंट में बाइनरी सॉल्यूशन, इसी तरह से टेट्रा, पेंटा, ऐसे करके आप एक ले सकते हो केस पॉलीनरी सॉल्यूशन। पॉलीनरी में क्या होगा? मैनी कंपोनेंट्स, बहुत सारी चीज़ों को एक साथ मिला दिया।
तो यदि हम बाइनरी सॉल्यूशन का एग्जांपल देखें तो water and sugar, water and salt, ternary solution में वाटर, शुगर, सॉल्ट, उससे भी ज़्यादा उसमें लेमन भी डाल दिया, तो ये सब आपका क्या होगा, बाइनरी, टर्नरी, टेट्रानरी, ऐसे करके, और बहुत सारी चीज़ों को मिक्स कर दें एक साथ तो पॉलीनरी सॉल्यूशन हो जाएगा। हमें अपनी स्टडी को थोड़ा सा फोकस करना है बाइनरी सॉल्यूशन पर इस चैप्टर के अंदर, और उसके बेसिस पर बाकी सॉल्यूशन के बिहेवियर को हम समझ जाएंगे। तो बाइनरी सॉल्यूशन हम लोग ले रहे हैं यहाँ पर। बाइनरी सॉल्यूशन में कितने कंपोनेंट्स हैं? टू कंपोनेंट, और टू में से वन कंपोनेंट आपका सॉल्यूट कहलाता है और the other component is called solvent. एक जनरल बातें यहाँ पर ली जाती है कि सॉल्यूट की जो क्वांटिटी होती है वो लेसर होती है और इसकी थोड़ी लार्जर होती है कंपैरेटिवली, और इसलिए ये स्टेट को डिटरमाइन करता है। स्टेट यहाँ पर बेटा डिटरमाइंड होगा। यदि हमारा लिक्विड का अमाउंट ज़्यादा है तो पूरा पूरा सॉल्यूशन लिक्विड फेज में होगा। जैसे हम वाटर और शुगर को मिक्स करते हैं, शुगर यदि हमारा वहाँ पर कम है और वाटर ज़्यादा है तो पूरा पूरा सॉल्यूशन हमारा लिक्विड फेज में होगा, क्योंकि वाटर क्या है, लिक्विड है। वहीं पर आटा को जब गूंदते हैं, फ्लोर को जब गूंदा जाता है रोटी बनाने के लिए, तो वहाँ पर उसका जो सॉल्यूशन है वो किस फॉर्म में होता है, वो होता है सॉलिड स्टेट में। यदि हम उसको लिक्विड स्टेट में ले लें, वाटर उसमें ज़्यादा डाल दें, तो क्या रोटी बन पाएगी? तो नहीं बन पाएगी। तो इसलिए वहाँ पर क्या लिया जाता है, सॉलिड, फॉर सॉलिड फेज में। यानी वहाँ पर हमारा एक तरह से सॉल्वेंट देखा जाए तो आटा हो गया, सॉलिड हो गया। लेकिन जनरल एक केस लिया जाता है कि वाटर जहाँ पर प्रेजेंट हो, वाटर को सॉल्वेंट मान लिया जाता है। तो दूसरा हमारा क्या होगा, सॉल्यूट। सॉल्यूट हमारा क्या करेगा, concentration और सॉल्यूशन की आइडेंटिफिकेशन को देगा। ये जनरली आइडेंटिफिकेशन देता है सॉल्यूशन का। जैसे हम कह देंगे शुगर सॉल्यूशन हमने लिया है, शुगर सॉल्यूशन मतलब शुगर का वाटर में सॉल्यूशन। हमने सॉल्ट सॉल्यूशन लिया है, सॉल्ट का वाटर में सॉल्यूशन। तो जनरली ऐसे करके केस है। लेकिन यदि वाटर वहाँ सॉल्वेंट नहीं हुआ तो आप किसी दोनों का नाम वहाँ पर डालना पड़ेगा हमें, सॉल्वेंट और सॉल्यूट दोनों का नाम डालना पड़ेगा। किसको किसमें डिसॉल्व किया ये बताना पड़ेगा। जिसको डिसॉल्व किया है उसको सॉल्यूट मान लेंगे क्योंकि उसका अमाउंट कम होगा, और जिसमें डिसॉल्व किया है उसको हम सॉल्वेंट मानेंगे क्योंकि उसका अमाउंट जनरली ज़्यादा होता है। इसके बेसिस पर भी हम सॉल्यूट सॉल्वेंट को देख सकते हैं। लेकिन जब शुगर सॉल्यूशन ऐसे कोई सॉल्यूशन लिखा रहे H two S O four solution, तो वहाँ पर अंडरस्टूड हो जाता है कि वाटर हमारा वहाँ पर सॉल्वेंट है। तो वाटर को सॉल्वेंट के केस में लिखना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि वाटर वैसे भी आपने शुरू से पढ़ा होगा छोटे क्लासेस से ही, वाटर हमारा यूनिवर्सल सॉल्वेंट है, बहुत सारी चीज़ों को अपने में डिजॉल्व कर सकता है। तो इन सब के बेसिस पर हम ले सकते हैं कि सॉल्यूट हमारा लेसर क्वांटिटी में है और सॉल्वेंट हमारा लार्जर क्वांटिटी में है। तो क्लियरली अब सॉल्यूट और क्या बताएगा, सॉल्यूशन हमारा कितना थिकनेस है उसकी, कितनी, कितना गाढ़ा है, जिसको यहाँ पर टर्म लिया गया concentration. तो सॉल्यूशन की concentration कितनी है इसको बताएगा सॉल्यूट। तो अब हम देखेंगे आगे concentration को ये कैसे कैसे बताता है। तो हम लोग यहाँ पर सीख रहे हैं concentration of solution है क्या चीज़। सॉल्यूट यहाँ पर concentration को डिटरमाइन करवाता है, समझाता है, लेकिन concentration को डिफाइन कैसे करेंगे? तो concentration को डिफाइन किया जा सकता है इसके बेसिस पर कि अमाउंट ऑफ सॉल्यूट कितना डिजॉल्व है गिवन अमाउंट ऑफ solution में, अमाउंट ऑफ सॉल्यूट कितना प्रेजेंट है given amount of overall solution में, उसको concentration कहा जाएगा। बट अमाउंट को हम इसमें किसमें शो करेंगे? अमाउंट को या तो मास पर शो किया जाता है, या वॉल्यूम के बेसिस पर शो किया जाता है, या मोल्स के बेसिस पर शो किया जाता है, और नंबर ऑफ इक्विवेलेंट्स के बेसिस पर शो किया जाता है। इसमें अमाउंट्स को लिया जाता है। नंबर ऑफ इक्विवेलेंट्स वाला जो, अ, टाइप है अमाउंट को शो करने का, इसको हमें CBSE सिलेबस के बेसिस पर नहीं करना है, लेकिन एंट्रेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो मैं ओनली यहाँ पर CBSE को कवर करने की वजह से नंबर ऑफ इक्विवेलेंट्स को यहाँ पर शो नहीं करूँगा। बाकी तीन चीज़ों में हम मास, वॉल्यूम एंड मोल्स में दिखाएंगे अमाउंट को। तो अमाउंट ऑफ सॉल्यूट का मेजरमेंट हमारा क्या है, इस बात को फोकस करना है कि अमाउंट ऑफ सॉल्यूट का मेजरमेंट है क्या, सॉल्यूशन हमारा। तो in the given amount of, in the given amount of solution लेंगे हम यहाँ पर। तो अमाउंट ऑफ सॉल्यूट हमारा कितना प्रेजेंट है गिवन अमाउंट ऑफ सॉल्यूशन में, उसको कहेंगे concentration. अब यानी हम अमाउंट को मास, वॉल्यूम और मोल के बेसिस पर सॉल्यूट का दिखा सकते हैं। तो यदि हम मास के बेसिस पर दिखाएं, मोल के बेसिस पर दिखाएं, वॉल्यूम के बेसिस पर दिखाएं, तो वो जो हमारा होगा मेथड्स ऑफ Expressing concentration वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप का होगा। तो हम यहाँ पर सीख रहे हैं मेथड्स ऑफ Expressing concentration.
और मुझे पता है कि आप लोग पेन पेपर लेकर बैठे हैं, एक एक चीज़ को नोट कर रहे हैं, समझ रहे हैं। तो देखिए सबसे फर्स्ट मेथड हम ले रहे हैं मास के बेसिस पर, मास एंड वॉल्यूम के बेसिस पर। वॉल्यूम भी हम यहाँ पर कहीं कहीं यूज़ करेंगे जहाँ पर रिक्वायरमेंट होगा। तो सबसे फर्स्ट ओनली मास के बेसिस पर दिखाया जाए तो हम कहेंगे mass%, और ओनली मास होता है यानी mass of solute and mass of solution दोनों ही लेंगे, तो क्लियरली इसको हम डब्लू बाय डब्लू से दिखाएंगे। आगे से आप लोगों को एक बात ध्यान रखना है, जब मैं यहाँ concentration दिखाऊंगा तो सॉल्वेंट के पार्टिकल को मैं ए से दिखाऊंगा एंड सॉल्यूट के पार्टिकल को मैं बी से एक्सप्रेस करूंगा। जिसके नीचे मैंने ए लगाया सब्सक्रिप्शन में तो वो हमारा सॉल्वेंट का होगा वो अमाउंट, और जिसके नीचे हमने बी लगाया वो हमारा सॉल्यूट का होगा। और ए प्लस बी ये दोनों मिलके सॉल्यूशन बनाएगा, तो दोनों जब भी प्लस के फॉर्म में लिखा हो तो हम समझ जाएंगे कि ये पूरे पूरे सॉल्यूशन का है। तो उसके बेसिस पर यहाँ जो फॉर्मूला होगा given mass of solute upon total mass of solution plus क्या यहाँ पर इंटू हंड्रेड। डब्लू बाय डब्लू का मीनिंग है कि हमें मास ऑफ सॉल्यूट लेना है और मास ऑफ सॉल्यूशन नीचे लेना है, इंटू हंड्रेड करना है। तो इससे हमारा आ जाएगा mass % ऑफ solution. तो जैसे हम एक क्वेश्चन ले लेते हैं यहाँ पर, if 50 gram of 50 gram sugar is dissolved in 450 gram water, find its mass percent. तो यहाँ पर क्या हमें शुगर के फॉर्मूले की रिक्वायरमेंट है? तो नहीं, यहाँ पर शुगर के फॉर्मूले की रिक्वायरमेंट नहीं है, वाटर के फॉर्मूले की रिक्वायरमेंट नहीं है। वो रिक्वायरमेंट तब होती है जब हमें मोलर मास की रिक्वायरमेंट होगी। तो यहाँ पर हमारे पास जो गिवन अमाउंट ऑफ शुगर है ये हमारा क्या हो जाएगा बच्चों, डब्ल्यू बी हो जाएगा, क्योंकि ये हमारा सॉल्यूट हो गया, इसको वाटर में डिसॉल्व किया गया है। वैसे भी वाटर हमारा यूनिवर्सल सॉल्वेंट है, वो यदि कम भी होता तो उसको हम सॉल्वेंट में ले सकते थे। तो डब्ल्यू बी हमारा यहाँ पर हो जाएगा 50 ग्राम और डब्ल्यू ए यहाँ पर हो जाएगा 450 ग्राम। क्या इसको हमें केजी में कन्वर्ट करने की रिक्वायरमेंट है? तो नहीं, यदि केजी में दिया रहता तो सब कुछ केजी में रख के भी हम परसेंटेज फाइंड कर सकते हैं। ऐसा यहाँ पर कोई ये रूल नहीं है कि ग्राम होना चाहिए, केजी होना चाहिए परसेंटेज में। तो आगे हम देखते हैं यहाँ पर यदि हम mass % फाइंड करेंगे तो फॉर्मूले के बेसिस पर W B upon W A plus W B आएगा इंटू हंड्रेड आ जाएगा। इसमें हमारा होगा क्या, ये हमारा फॉर्मूला था, इस फॉर्मूले में अब हम वैल्यूज़ को पुट करेंगे, 50 हमारा डब्ल्यू बी है अपॉन 50 प्लस 450 इंटू हंड्रेड, तो क्लियरली हमारे पास आ जाएगा 50 अपॉन 500 इंटू हंड्रेड, डबल जीरो कैंसिल, फाइव टेन जा फिफ्टी, और इसका आंसर हो जाएगा 10%। तो 10% यहाँ पर हमारा mass percent बन रहा है। तो इसको अच्छी तरह से समझना है और नोट भी कर लेना है कॉपी में, नोटबुक में अपने नोट करना है। तो अब मास एंड वॉल्यूम के बेसिस पर दूसरा हम देख रहे हैं concentration का एक्सप्रेस करने का टाइप। तो उसमें हमारा है मास बाय वॉल्यूम परसेंट। तो मास बाय वॉल्यूम परसेंट क्लियरली इसको हम W बाय we से दिखा सकते हैं, और डब्ल्यू बी यानी ऊपर वाली चीज़ हमें सॉल्यूट का लेना है तो गिवन मास ऑफ सॉल्यूट लेना है upon total volume of solution लेना है जो कि हमें क्वेश्चन में गिवन रहेगा, इंटू हंड्रेड करना है, तो ये हमारा हो जाएगा मास बाय वॉल्यूम परसेंट। इसको मैं डब्ल्यू बाय we लिख रहा हूँ यहाँ पर। अब यहाँ पर एक बात आ सकती है आपके मन में कंफ्यूजन, सर हम क्या इसको डेंसिटी परसेंट बोल सकते हैं? तो बिल्कुल नहीं बोल सकते हैं। वैसे डेंसिटी का फॉर्मूला देखा जाए तो डब्ल्यू बाय we होता है, लेकिन आप देखेंगे डेंसिटी और इसको कंपेयर करें तो डेंसिटी हम किसी एक चीज़ का निकालेंगे, या तो सॉल्वेंट की डेंसिटी लेंगे या सॉल्यूट की डेंसिटी लेंगे या पूरे पूरे सॉल्यूशन की डेंसिटी लेंगे। तो जब मान लीजिए हम सॉल्यूट की डेंसिटी लेते हैं तो हम यहाँ पर सॉल्यूट को बी से दिखाते हैं, तो दोनों ही बी का होना चाहिए। गिवन मास भी बी का यानी सॉल्यूट का होना चाहिए और गिवन वॉल्यूम भी बी का होना चाहिए। हम डी ए दिखा सकते हैं, density of solvent W A upon V A होना चाहिए। पूरे पूरे हम सॉल्यूशन की डेंसिटी निकाल सकते हैं, तो क्या हो जाएगा W A plus W B, पूरे सॉल्यूशन का मास अपॉन पूरे सॉल्यूशन की डेंसिटी। बट आप यहां पर क्या देख रहे हैं, मास सॉल्यूट का है बट वॉल्यूम किसका है, पूरे पूरे सॉल्यूशन का। तो क्या ये डेंसिटी के फॉर्मूले में फिट हो रहा है? बिल्कुल नहीं हो रहा है। तो क्या हम इसको डेंसिटी परसेंट बोल सकते हैं? बिल्कुल नहीं बोल सकते। तो इसके बेसिस पर हमने यहाँ पर मास बाय वॉल्यूम परसेंट को समझा है। मास बाय वॉल्यूम परसेंट और मास बाय mass percent पीछे था, इन सब का एक एक एप्लीकेशन मैं बता रहा हूँ। जनरली सॉल्यूट यदि सॉलिड हो और सॉल्वेंट भी सॉलिड हो तो mass percent काफ़ी बेटर टाइप है concentration को शो करने का। जैसे स्टील में 4% कार्बन है तो उसको बोला जाता है 4% कार्बन। स्टील में 4% कार्बन लिखा जाता है क्योंकि दूसरा हमारा सॉल्वेंट वहाँ पर सॉलिड आयरन है।
तो इजीली वहाँ पर इंडस्ट्रियली यूज़ किया जाता है। अब मास बाय वॉल्यूम परसेंट का इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन मेडिसिन में होता है। मेडिसिन में आप देखेंगे लिखा हुआ रहता है each five M L contains this is this gram, this is this gram, this is this gram, या each one M L contain this is this gram, this is this gram, या each hundred M L this is this gram, this is this gram. यानी वो क्या दिया दिखा रहा है, मास बाय वॉल्यूम परसेंट को दिखा रहा है, क्योंकि वहाँ सॉल्वेंट हमारा जनरली लिक्विड है सिरप वाले मेडिसिन में। तो इसके बेसिस पर हम समझ सकते हैं कि एक इंडस्ट्रियल एप्लीकेशन। तो थर्ड टाइप क्या आता है, volume by volume percent. Volume by volume percent ऊपर क्या होगा हमारा, volume of solute upon total volume of solution into hundred. इसको हम जनरली यूज कर सकते हैं gas plus gas solution, liquid plus liquid solution. अब आते हैं दूध वाले आ रहे हैं हमारे घर में, तो दूध वाले किसको मानेंगे, वॉल्यूम बाय वॉल्यूम, क्योंकि मिल्क भी लिक्विड स्टेट में है, वाटर भी लिक्विड स्टेट में है। अब वो कितने वाटर में कितना मिल्क मिला रहे हैं, भाई आजकल तो पानी में दूध मिलाया जाता है, दूध में पानी नहीं मिलाया जाता, क्योंकि उनको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट लेना है। वैसे भी कोरोना का टाइम है, वो चाहते हैं कितना प्रॉफिट हम अर्न कर लें, क्योंकि सबके पास अभी जॉब की कमी है। तो आप लोग पहले चेक कर लीजिएगा कि आपको कितना मिल रहा है, पानी में दूध मिल रहा है कि दूध में पानी मिल रहा है, प्लीज़। तो चलिए एक जोक था, तो आगे बढ़ते हैं। तो वॉल्यूम बाय वॉल्यूम परसेंट हमारा हो गया। इसका यूज़ कहाँ पर होगा, लिक्विड प्लस लिक्विड के लिए कर सकते हैं, एयर प्लस एयर के लिए कर सकते हैं। वैसे आप यूज बाकी जगह पर भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन जनरल एप्लीकेशन यहाँ पर ज़्यादा सूट करता है इसका। तो अब हम इस पर कुछ क्वेश्चंस भी करेंगे। तो जैसे हम एक क्वेश्चन लेने जा रहे हैं, find the mass by volume percent of a solution containing 20 gram of sugar to form 200 ml of solution. हमारे पास ये गिवन है, तो हम क्या देख रहे हैं, 20 ग्राम ऑफ शुगर, उसमें हमारा क्या होना चाहिए, सल्यूट होना चाहिए। इसको डिसॉल्व किया गया सॉल्यूशन बनाने के लिए, तो डब्ल्यू भी हमारा 20 ग्राम हो गया। और to form this M L of solution, यानी पूरे पूरे सॉल्यूशन का ये वॉल्यूम है, यानी ये पूरा पूरा ए प्लस बी का वॉल्यूम है। पूरे सॉल्यूशन का वॉल्यूम मतलब ए प्लस बी का वॉल्यूम। अब हमें फाइंड क्या करना है, Weight by volume percent find करना है, mass by volume percent find करना है। तो क्या करेंगे हम, फॉर्मूला क्या था, W B by V A plus V B into hundred था। डब्ल्यू बी हमारे पास ट्वेंटी है और V A plus V B मिला के टू हंड्रेड है, इंटू हंड्रेड कर दिया, क्लियरली ये टेन परसेंट आएगा मास बाय वॉल्यूम। तो इस तरह से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो अब हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट concentration के टाइप पर आ गए हैं, जिसको कहा जाता है ppm. फुल फॉर्म इसका है partspermillion. तो पीछे हमने जो तीन तरह के मेथड पढ़े हैं, mass by mass percent, mass by volume percent and volume by volume percent, generally वो लेते हैं जब एक ठीक ठाक अमाउंट में हमारा सॉल्यूट प्रेजेंट हो सॉल्यूशन के अंदर, ठीक ठाक अमाउंट में प्रेजेंट हो, उसकी परसेंटेज एक ऑब्जर्वेबल परसेंटेज में आए। लेकिन जब हमारा zero point triple zero one percent कुछ आ जाए तो क्या वो ऑब्जर्वेबल परसेंटेज है? तो नहीं है। ऐसी चीज़ों को हम क्या करेंगे, ppm में चेंज करेंगे, यानी उसको सैकड़ों की जगह लाखों में लेना है। सैकड़ों में समझ नहीं आएगा तो उसको क्या मानना है, लाखों में। परसेंटेज हमारा क्या है, सैकड़ों में यानी हंड्रेड में, और लाखों में मिलियन, टेन लैक्स। टेन लैक्स में वो कितना है। आजकल बहुत कहावत है ये, मेरा जो है बेटा या बेटी व्हाटएवर जो भी आप लोग हो, लाखों में है। अब वो किस चीज़ में लाखों में है पता नहीं, लेकिन लाखों में है। क्या कर रहे हैं हम उसको, भाई वो रेयर है, यानी दस लाख में से या दो लाख में से या तीन लाख में से एक मिलेगा या लाख में से एक मिलेगा। ऐसा concentration हम लोग यूज करते रहते हैं। लेकिन अब ये बताइए कि यदि concentration सचमुच लाखों में हो, कोई भी चीज़ सचमुच लाखों में प्रेजेंट हो तो क्या करेंगे, तो क्लियरली उसको हम ppm में दिखा देंगे। जैसे आप जो भी वाटर पीते हैं उसमें बैक्टीरिया है कुछ न कुछ अमाउंट में प्रेजेंट, जो भी हमारा एयर है वहाँ पर बैक्टीरिया या पॉल्यूटिंग गैसेज हैं, तो उनका जो अमाउंट होता है वो ppm में दिखाया जाता है। तो पहले इसको हम समझ लेते हैं इसका फॉर्मूला, फिर इसके और एग्जाम्पल्स देखते हैं कहाँ कहाँ इसका एप्लीकेशन है। तो ppm का formula clearly parts of solute होगा और नीचे हो जाएगा total parts of solution इनटू मिलियन करना है, हंड्रेड की जगह मिलियन लगाना है क्योंकि इसको मिलियन में निकाल रहे हैं। पर सेंट, सेंट मतलब हंड्रेड होता है, इंटू हंड्रेड करते थे, तो पर मिलियन मतलब मिलियन टेन लैक्स इंटू मिलियन करेंगे। अब इसका जो एप्लीकेशन आप लोग देखेंगे, आपके, आपकी यदि कोई गाड़ी है, बाइक है, कुछ भी है, तो उसका एक पोल्यूशन पेपर होता है। पोल्यूशन पेपर पर उसमें जो जो गैसेस आपके निकाल रहे हैं, पोल्यूटिंग गैसेस आपकी गाड़ी निकाल रही है, उसका लेबल लिखा हुआ रहता है, एन हेक्सेन इतना निकाल रहा है वगैरह वगैरह, इतना ppm निकाल रहा है, ppm में लिखा रहता है। और इसके एक स्टैंडर्ड ppm भी गिवन रहती है साथ में, वो प्रूव कर रहा है कि यदि आपकी गाड़ी उससे कम ppm में वो पॉल्यूटिंग गैसेस निकालनी चाहिए, अदरवाइज यदि उसके बराबर में निकाल रही है या उससे ज़्यादा है तो आपको अपनी गाड़ी चलाने की अनुमति नहीं होगी, आप उस गाड़ी को नहीं चला सकते हैं, उसको आपको अपने घर में बंद रखना पड़ेगा या उसको कबाड़े में बेचना पड़ेगा। तो ऐसा कुछ है उसमें। तो इसलिए वहाँ पर क्या ppm level fix रहता है, और उस ppm level से कभी-कभी हमारे पॉल्यूटिंग गैसेज का जो ppm level हमारे एनवायरनमेंट में है वो भी फिक्स रहता है। यदि उस ppm level से ऊपर जाता है तो हम कहते हैं डेंजर लेवल से ऊपर जा रहा है, और हमारे लिए काफ़ी डेंजरस होता है बाहर निकलना और बाहर की एयर में सांसें लेना। तो ppm का इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। यदि इससे भी कोई कम कॉन्सेंट्रेशन में है तो उसको हम पीपीबी में दिखा सकते हैं, पार्ट्स पर बिलियन में दिखा सकते हैं, तो इसको एक्सटेंड किया जा सकता है। अब हम फिफ्थ लेते हैं टाइप जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, molefraction. इन सब चीज़ों को आपने इलेवेंथ में भी किया होगा और molefraction भी इलेवेंथ में क्या होगा, इसको दिखाते हैं काई से, सी एच आई। तो काई से इसको एक्सप्रेस किया जाता है। molefraction है क्या? मोल का फ्रैक्शन। मोल क्या चीज़ है? तो इसके लिए सबसे पहले मोल समझना पड़ेगा। मोल हमारा क्या होता है, जैसे एनबी निकाल रहे हैं number of moles of solute, तो हमारा जो भी मास गिवन है, गिवन मास में कैलकुलेट किया जाता है इसको, और it is the ratio of given mass and its molar mass. Molar mass कहाँ से फाइंड होगा? तो उसके फॉर्मूले से। मान लीजिए हमें शुगर का मोल फाइंड करना है, शुगर का जो भी गिवन मास रहेगा अपॉन में उसके मोलर मास जो उसके फॉर्मूले से निकलेगा C twelve H twenty two O eleven, उसके बेसिस पर, उसके बेसिस पर मोलर मास कैलकुलेट करके हम उसको डिवाइड कर लेंगे, रेशियो ले लेंगे, तो हमारा आ जाएगा मोल्स। उसी तरह से सॉल्वेंट का मोल फाइंड किया जा सकता है, W A upon M A. अब इनका यदि फ्रैक्शन बनाया जाए, ट्रू फ्रैक्शन, नीचे क्या आएगा, टोटल आएगा, क्लियर, ट्रू फ्रैक्शन में। जैसे आपका मार्क्स परसेंटेज कैसे होता है, नीचे टोटल मार्क्स, आपके जो मार्क्स गिवन रहते हैं नीचे टोटल मार्क्स, ऊपर आपके ऑब्टेन्ड मार्क्स। यदि chemistry में है तो सेवेंटी में से कितना आया है तो ऊपर रहेगा, नीचे 70 ऊपर जो भी आपके मार्क्स परसेंटेज है, हो सकता है आपके 70 हो, भगवान करे 70 रहे, 70 बाई 70 लिखा जाएगा। यदि एक कम हो गया 69 बाई 70 लिखा जाएगा। इस तरह से वहाँ पर लिखा जाता है। तो बिल्कुल उसी तरह से हमारा मोल फ्रैक्शन है, वो मार्क्स का फ्रैक्शन था, ये मोल का फ्रैक्शन है। तो क्या होगा, यदि हम मोल फ्रैक्शन बी का कैलकुलेट कर रहे हैं तो बी का मोल क्लियरली ऊपर होगा, अपॉन में total mole A plus B लेंगे। और इसी तरह से यदि हम mole fraction of A find कर रहे हैं, काई ए फाइंड कर रहे हैं, N A upon N A plus N B find करेंगे। अब यहाँ पर बहुत ही सरप्राइजिंगली यदि आप दोनों का देखेंगे एल्जेब्रिक सम, तो काई बी प्लस काई ए आपका 1 आ जाएगा। उसके लिए आप काई ए और काई बी की जो ये फॉर्मूला है उनको आप ऐड करके देख सकते हैं। तो टोटल मोल फ्रैक्शन हमारा क्या हो जाता है, 1। और यदि हमें काई ए मालूम है और काई बी फाइंड करना है, क्लियरली इस फॉर्मूले को अप्लाई करके हम 1 माइनस काई ए करके कैलकुलेट कर सकते हैं काई बी, यानी mole fraction of B calculate कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, एक जरा क्वेश्चन कर लेते हैं और इसको समझते हैं। क्वेश्चन में ले लेते हैं, find the mole fraction of glucose in water if 18 gram of each is dissolved to form a solution. तो यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन क्या है, 18 ग्राम हमने ग्लूकोज को भी डिसॉल्व किया है और 18 ग्राम वाटर को भी डिसॉल्व किया है। तो इसको हम यहाँ पर सॉल्व करते हैं। तो हम यहाँ क्वेश्चन में देखेंगे 18 ग्राम ऑफ ईच लिया गया है, तो 18 ग्राम ग्लूकोज भी 18 ग्राम वाटर भी है, तो गिवन मास ऑफ ग्लूकोज भी हमारा 18 ग्राम आएगा जो कि डब्ल्यू बी होगा, और वाटर है तो डब्ल्यू ए होगा, ये भी 18 ग्राम ले लिया हमने क्योंकि ईच लिखा हुआ है। अब मोलर मास की रिक्वायरमेंट है क्योंकि मोल फ्रैक्शन हमें कैलकुलेट करना है और मोल फ्रैक्शन के लिए मोल चाहिए, एंड मोल के लिए given mass by molar mass, इसलिए मोलर मास चाहिए। तो एम बी हमारा क्या हो जाएगा, ये ग्लूकोज है C six H twelve O six इसका फॉर्मूला होता है, तो इसमें हमारा मोलर मास निकल आएगा ट्वेल्व इंटू सिक्स कार्बन के लिए, वन इंटू ट्वेल्व हाइड्रोजन के लिए, एंड सिक्सटीन इंटू सिक्स ऑक्सीजन के लिए। इस तरह से 180 ग्राम आ जाएगा। मोल इनवर्स मोलर मास में लगाना है, और वाटर का यदि मोलर मास लें, M A H two O होता है formula, clearly one into two plus sixteen, और ये 18 ग्राम मोल इनवर्स आ जाएगा।
तो इस तरह से हमारा दोनों का मोलर मास आ गया। अब हमें क्या करना है, मोल्स कैलकुलेट करना है, क्योंकि मोल फ्रैक्शन के लिए मोल्स चाहिए। मोल फ्रैक्शन यदि हम बी का यानी ग्लूकोज का लेंगे तो मोल ऑफ बी यानी ग्लूकोज अपॉन में टोटल मोल ऑफ सॉल्यूशन। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा हमारा, क्लियरली हमें N B W B by M B लेना है, तो क्या आ जाएगा eighteen by one eighty, one by ten आ जाएगा। और एन ए लेना है भैया, एन ए क्या हो जाएगा, W A by M A, clearly eighteen by eighteen, one आ जाएगा। अब हम यहाँ पर मोल फ्रैक्शन कैलकुलेट करेंगे बी का, फॉर्मूला क्या था, N B upon N A plus N B. Clearly N B हमारे पास क्या है, one by ten upon one by ten plus one. यदि हम इसको सॉल्व करें one by ten into ten by eleven आ जाएगा, ये कैंसिल हो गया, वन बाई इलेवन इसका मोल फ्रैक्शन आ गया। और क्लियरली यदि हमें फाइंड करना हो अब काई ए, क्या करेंगे, one minus chi B, one minus X B, X B बोल सकते हैं, तो one minus one by eleven, ten by eleven हमारा वाटर का हो गया मोल फ्रैक्शन। तो इस तरह से मोल फ्रैक्शन वाले क्वेश्चन को सॉल्व किया जा सकता है। तो अब हम आ रहे हैं सिक्स्थ मेथड पर concentration के, जिसको कहा जाता है molarity. Molarity, R I T Y, रिटी लेना, रिटी। तो molarity, molarity को यदि हम थोड़ा सा ब्रेक करें तो मोल एट द रेट रिटी लिखा जा सकता है। हम जानते हैं मोल मीन्स मोल होता है और रिटी मीन्स लैटिन में वॉल्यूम लिया जाता है। तो ये मोल बाय वॉल्यूम हमारा molarity हो गया। तो molarity में क्या करेंगे, मोल हमें किसका लेना पड़ेगा और इसको हम कैपिटल एम से एक्सप्रेस करते हैं। यदि हम कैपिटल एम यानी molarity फाइंड करना चाहते हैं तो क्लियर है कि मोल ऑफ सॉल्यूट हमें लेना पड़ेगा एन बी अपॉन में वॉल्यूम किसका लेना है, तो नीचे वाली सारी चीज़ें क्या लेते हैं, सॉल्यूशन का, तो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन लेना पड़ेगा। और यहाँ पर भैया यूनिट फिक्स है, वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन हमें एल में लेना पड़ेगा, लीटर में लेना पड़ेगा, इस बात को ध्यान में रखना है। तो यदि हम इसका डेफिनेशन लिखना चाहें तो क्लियरली आप लिख सकते हो number of moles of solute in one litre of solution, क्योंकि नीचे वाली चीज़ को हम वन लेकर चल सकते हैं। तो molarity को डिफाइन किया जा सकता है number of moles of solute in 1 litre of solution. और ये डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार हमें ट्रिक के फॉर्म में काम आता है किसी भी न्यूमेरिकल को सॉल्व करने के लिए। तो पर लीटर जितने मोल प्रेजेंट होंगे सॉल्यूट का सॉल्यूशन के अंदर, that is the molarity. अब मोल का फॉर्मूला क्या होता है, हमारा एक फॉर्मूला है, तो मोल का फॉर्मूला होता है W B by M B. अब हम यदि इसको पुट करें, इसको हम इक्वेशन 1 मान लेते हैं, इसको 2 मान लेते हैं। इक्वेशन 2 को यदि हम 1 में पुट कर दें तो हमारा एक ओवरऑल फॉर्मूला बन जाएगा molarity का, W B by M B आ जाएगा एन बी की जगह, इनटू अपॉन में वॉल्यूम है तो वॉल्यूम अपॉन में मल्टीप्लाई हो जाएगा नीचे। और ये जनरली क्वेश्चन में एम एल में गिवन होता है, बट हमें लेना है लीटर में। भैया एम एल को 1000 से डिवाइड करेंगे नीचे तो क्या आएगा, यदि हमने इसको 1000 से डिवाइड किया तो ये लीटर में कन्वर्ट होगा। तो यदि हम 1000 को यहाँ पर लिखना चाहें फॉर्मूले के अंदर, ये मल्टीप्लाई में चेंज होकर ऊपर चला जाएगा, यानी यहाँ से हटा के हम अब इसको मल्टीप्लाई में लगा देंगे 1000 ऊपर। तो इस तरह से यदि हमें वॉल्यूम एम एल में गिवन हो और गिवन मास वगैरह सब दिया हुआ हो तो हम डायरेक्ट ये फॉर्मूला लगा के वन स्टेप में molarity कैलकुलेट कर सकते हैं। तो molarity हम यहाँ पर इजीली फाइंड कर सकते हैं। और molarity में एक बात ध्यान रखना है, ये हमारा वॉल्यूम डिपेंडेंट है और वॉल्यूम जो है टेम्परेचर डिपेंडेंट है। हम जानते हैं कि टेम्परेचर यदि इंक्रीज किया जाए, टेम्परेचर यदि इंक्रीज करें तो वॉल्यूम क्या होगा, इंक्रीज होगा, क्योंकि एक्सपेंशन होता है। तो क्लियरली वॉल्यूम यदि इंक्रीज होता है तो molarity की वैल्यू कम हो जाएगी, क्योंकि मोल डिपेंड करता है मास पर, and mass never changes, it is not temperature dependent. Therefore हमारा ये क्या हो जाएगा, molarity की वैल्यू डिक्रीज हो जाएगी। इस बात को ध्यान में रखना है। अब यदि वॉल्यूम हम डिक्रीज करें, सॉरी टेम्परेचर डिक्रीज करें, तो वॉल्यूम भी क्या हो जाएगा बेटा, डिक्रीज हो जाएगा। तो कम नंबर से डिवाइड हुआ, क्योंकि उससे हमें डिवाइड करना है, क्लियरली molarity हमें ज़्यादा वैल्यू देगा। तो यानी ये टेम्परेचर डिपेंडेंट है, और टेम्परेचर डिपेंडेंट होने की वजह से जनरली molarity में सब कुछ को एक्सप्रेस नहीं किया जाता है, क्योंकि अलग-अलग जगह पर टेम्परेचर अलग-अलग होता है, अलग-अलग प्लेसेस में। जैसे यहाँ से आप ज़्यादा गर्म जगह पर चले जाएं तो वहाँ पर टेम्परेचर डिफरेंट होगा, तो वॉल्यूम डिफरेंट होगा और वहाँ पर molarity उसकी चेंज हो जाएगी। यानी molarity हमारा टेम्परेचर डिपेंडेंट है, तो बिल्कुल ही एक्सप्रेस सही टर्म में नहीं किया जा सकता है।
तो हम लोग कर रहे हैं molarity सेवेंथ और ये लास्ट concentration का टाइप है एक्सप्रेस करने का आपके सिलेबस के बेसिस पर। तो molarity स्मॉल एम से एक्सप्रेस करेंगे और इसमें साफ साफ दिख रहा है कि मोल एट द रेट लिटी, भैया वही मोल बाय लिटी मीन्स क्या होता है, लैटिन में वेट लिया गया है, वेट यानी मास। हम जनरली वेट और मास को सेम मान लेते हैं, हम यहाँ पर मास ले रहे हैं, वेट नहीं। तो वेट को हमें यहाँ पर मास मान के चलना है, ध्यान रखना है। तो मोल बाय मास ये दिखाएगा molarity को। अब स्मॉल एम का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, मोल किसका होना चाहिए, एन बी। अब यहाँ पर जरा मास किसका होना चाहिए इस पर जरा ध्यान देना है। एक यही एक concentration का टाइप ही है जिसमें सॉल्वेंट के बेसिस पर, सॉल्वेंट के अमाउंट के बेसिस पर concentration को देखा जाता है। तो सॉल्वेंट का मास यहाँ पर हम लेंगे, क्या लेंगे, डब्ल्यू ए, और ये सॉल्वेंट का मास केजी में होना चाहिए। और इसको हम डिफाइन करेंगे number of moles of solute, B यानी solute, in 1 KG of solvent, A यानी सॉल्वेंट। 1 केजी ऑफ सॉल्वेंट में, जैसे 1 केजी ऑफ वाटर में शुगर का कितना अमाउंट है, कितना मास है और मास के बेसिस पर क्या मोल है उसको दिखाएँ तो कहा जाएगा molarity. अब मोल का यहाँ पर दोबारा यदि हम formula given mass by molar mass apply करें तो हमारा ओवरऑल फॉर्मूला यहाँ पर बन जाएगा W B by M B into W A. यदि ये ग्राम में हो तो बिल्कुल डब्ल्यू ए में हम 1000 से डिवाइड करेंगे क्योंकि इसको हमें के जी में करना है, तो ये 1000 ऊपर जाकर मल्टीप्लाई हो जाएगा और ये हमारा ओवरऑल फॉर्मूला बन जाएगा। इस तरह से molarity हमारा एक ओवरऑल फॉर्मूला जो क्वेश्चन में गिवन है, मास वगैरह सबका, सॉल्यूट और सॉल्वेंट का, उसके बेसिस पर कैलकुलेट किया जा सकता है। अब यहाँ पर सबके सब टर्म्स आप क्या देख रहे हैं, मास ही यूज हुआ है एंड मास टेम्परेचर इंडिपेंडेंट है। तो क्या टेम्परेचर बढ़ाएँगे तो मास चेंज होगा? तो टेम्परेचर यदि बढ़ाते हैं तो मास हमारा अनचेंज रहता है। सो molarity क्या होगा, अनचेंज होगा। तो क्लियर है कि यदि टेम्परेचर में डिफरेंस आ रहा है तो molarity एंड molality में, molarity एंड molality में कौन बेटर होगा? molality बेटर होगा, क्योंकि एक स्टेबल concentration को दिखाएगा और वो हर एक जगह सेम रहेगा, जिससे हम ये अंदाज़ा कर पाएंगे उसमें क्या चीज़ कितना है। लेकिन molarity में यही चीज़ चेंज हो जाएगी, concentration चेंज हो जाती है, तो वहाँ पर कंफर्म करना पॉसिबल नहीं हो पाता है। तो टेम्परेचर चेंज के केस में molarity एंड molality में कौन बेटर है? molality बेटर है। वैसे देखा जाए तो जिस किसी में भी वॉल्यूम आ रहा है वो सब के सब चेंज हो जाएंगे, और बिना वॉल्यूम वाली सारी चीज़ें कांस्टेंट रहेगी, फिक्स रहेगी, वो सब के सब टेम्परेचर चेंज के हिसाब से अच्छे हैं। जैसे mass % में ओनली मास आता है तो वो भी बेटर है टेम्परेचर चेंज के हिसाब से, और molefraction में भी ओनली मास आता है तो वो भी बेटर है, और molality में भी ओनली मास है वो भी बेटर है, और ppm को भी यदि मास में लिया जाए तो वो भी बेटर है। ppm में वहाँ पार्ट्स है, पार्ट्स को मास या वॉल्यूम किसी भी चीज़ में ले सकते हैं, यदि उसको मास में लिया जाए तो वो भी अच्छा यूनिट हो गया है concentration का। तो इस तरह से, लेकिन क्वेश्चन पूछा जाता है molarity molality के बेसिस पर, इसलिए हम इन्हीं दोनों में मैंने कंपेयर करके बताया है। यानी बाकी mass percent only, molefraction, ppm in mass and molality, ये चारों के चारों को टेम्परेचर चेंज के बेसिस पर कांस्टेंट रहते हैं और ये चारों के चारों बेटर concentration यूनिट है। ओके, मुझे लगता है आप लोगों को ये बात समझ आ गई होगी। हाँ, तो हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं अब एक क्वेश्चन इस पर। तो देखिए, कई बार क्वेश्चन जो होता है थोड़ा सा अनएक्सपेक्टेड जैसा लगता है, उसमें हमें खुद देखना पड़ता है हमें क्या-क्या गिवन है और क्या-क्या गिवन नहीं है, और जो गिवन नहीं है उसको भी हमें अपनी तरफ से कैलकुलेट करना होता है। ऐसा क्वेश्चन molarity molality के केस में आता है, जरा उसको देखिए। एक क्वेश्चन हम यहाँ ले, ले, ले रहे हैं, find the molality and molarity of glucose solution containing, uh, 20% glucose by mass and density of 1.5 gram ml inverse। तो solution की हमें डेंसिटी गिवन है और solution का mass % गिवन है, ये दो इंफॉर्मेशन हमें गिवन है और हमें पता करना है कि molality एंड molarity क्या-क्या होगी, molality एंड molarity क्या-क्या होगी, यानी स्मॉल एम क्या होगा एंड कैपिटल एम क्या होगा।
अब यहाँ पर हम ध्यान रखेंगे small M and capital M निकालने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए। तो इसका हमने फॉर्मूला एक माइंड में लाएंगे, पहले प्लानिंग करते हैं हमेशा न्यूमेरिकल के लिए। फॉर्मूले को माइंड में लाएंगे कि हमें W B into thousand upon M B into volume चाहिए molarity के लिए, और वॉल्यूम की जगह पर डब्ल्यू ए चाहिए molality के लिए। molarity के लिए वॉल्यूम चाहिए एंड molality के लिए डब्ल्यू ए चाहिए। तो इन सब को हमें इसमें से निकालना है, वो सब चीज़ें हमें इसमें से क्वेश्चन में से चाहिए। तो वो कैसे कैसे आएगा जरा इसको देखें। हमें यहाँ गिवन है mass percent ट्वेंटी परसेंट, ये हमारा है mass percent. तो mass percent हमारा ट्वेंटी परसेंट यानी ट्वेंटी बाय हंड्रेड है, और mass percent का फॉर्मूला मैंने क्या बताया हुआ है, W B by W A plus W B. तो क्लियरली हम इसको, ये एक तरह से रेशियो हो गया, रेशियो में से लिया जा सकता है डब्ल्यू बी हमारा ट्वेंटी, यूनिट हम ग्राम ले लेते हैं, हमें ग्राम की रिक्वायरमेंट होती है जनरली मोल वगैरह फाइंड करने के लिए। ट्वेंटी ग्राम हमने डब्ल्यू बी ले लिया, जो कि एक्चुअली क्या है, ग्लूकोज है, सॉल्यूट हमारा ग्लूकोज है, और सीधे सीधे ग्लूकोज सोल्यूशन लिखा है, मतलब सॉल्वेंट हमारा वाटर होगा। तो अब हमारे पास डब्ल्यू ए क्या आ जाएगा, टोटल हमारा W A plus W B hundred आ रहा है, हंड्रेड माइनस ट्वेंटी एट्टी ग्राम आ जाएगा। इस बात को ध्यान में रखेंगे डब्ल्यू ए। अब एम बी ग्लूकोज का जो फॉर्मूला है, मोलर मास निकालना है, फॉर्मूले के बेसिस पर फाइंड करेंगे, और ये आएगा वन एटी ग्राम मोल इनवर्स। और क्लियरली यदि हम एम ए कैलकुलेट करते हैं तो वाटर है, तो आ जाएगा एटीन ग्राम मोल इनवर्स। ये हमारे पास इंफॉर्मेशन आ गया है। अब हमें क्या चाहिए, डब्ल्यू ए तो हमारे पास आ चुका है, एक वॉल्यूम बाकी है जो निकालना है, और ये वॉल्यूम किसका होता है, सोल्यूशन का। तो वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन निकालने के लिए हम देखेंगे हमारे पास डेंसिटी ऑफ सोल्यूशन गिवन है, तो डेंसिटी ऑफ सोल्यूशन हमारे पास गिवन है, तो डेंसिटी ऑफ सोल्यूशन की वैल्यू है one point five gram M L inverse. यहाँ पर मास को ग्राम में लिया गया है, इस बात को ध्यान में रखना है। तो देखिए जरा डेंसिटी ऑफ सोल्यूशन का फॉर्मूला क्या होगा, मास ऑफ सोल्यूशन अपॉन में वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन 1.5 आ गया। मास ऑफ सोल्यूशन हमारा क्या होगा, W A plus W B, यही तो हमारा मास ऑफ सोल्यूशन है, तो यानी 100 हमारा मास ऑफ सोल्यूशन हो गया। और हमें वॉल्यूम ऑफ सोल्यूशन कैलकुलेट करना है इक्वल टू 1.5। तो क्लियरली वॉल्यूम इक्वल टू हो जाएगा 100 अपॉन 1.5, पॉइंट रिमूव किया, ऊपर 10 आ गया, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ये 20 हो गया, और वॉल्यूम हमारा आ जाएगा 200 बाय थ्री एम एल।
अब इजीली हमारा molarity कैलकुलेट हो जाएगा, W B into thousand upon M B into volume M L में। तो बच्चों ये क्या आ गया, डब्ल्यू बी हमारे पास है twenty into thousand upon molar mass one eighty है और टू हंड्रेड अपॉन थ्री यानी ऊपर थ्री चला जाएगा, ये हमारा वॉल्यूम है। क्लियरली ये कैंसिल हुआ, इधर नाइन आ गया, थ्री थ्री जा नाइन हो गया, डबल जीरो इधर कैंसिल हो गया, टू फाइव जा टेन हो गया। तो क्लियरली हमारे पास molarity आ गया फाइव अपॉन थ्री, जिसको आप लिख सकते हैं वन पॉइंट सिक्स सिक्स। तो ये हमारा हो गया molarity. Molarity में हमें एंड में एम लगाना है, जिसको कहते हैं मोलर। तो मोलर हमें यहाँ पर अप्लाई करना है। अब स्मॉल एम यदि हम कैलकुलेट करना चाहते हैं तो इसका फॉर्मूला क्या था, W B into thousand upon M B into W A, और डब्ल्यू ए ग्राम में होना चाहिए। Clearly twenty into thousand upon M B one eighty है और डब्ल्यू ए एटी है। ट्वेंटी फोर जा एटी कर दिया हमने, एक जीरो कैंसिल कर दिया, इधर ट्वेंटी फाइव हो गया। क्लियरली ट्वेंटी फाइव बाई एटीन हमारा आ जाएगा molarity, जो कि पॉइंट में कैलकुलेट होगा वन पॉइंट एटीन वन जा एटीन हो गया, सेवन आ गया, तो वन पॉइंट फोर के अप्रॉक्स में। तो इस तरह से हमारी molarity कैलकुलेट हो जाएगी। इसको आप लोग अच्छी तरह से देख लें और समझ लें। तो हमने यहाँ पर देख लिया न्यूमेरिकल को कैसे सॉल्व किया जाता है, उसके ट्रिक। अब हम आएंगे अपने अगले टॉपिक पर, जो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक ये भी है solubility का। भैया solubility क्या चीज़ है? तो solubility को हम ऐसे डिफाइन कर सकते हैं, हमारे गिवन अमाउंट ऑफ जो सॉल्वेंट है, जो गिवन अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट है गिवन टेम्परेचर पर, ये नहीं कि टेम्परेचर चेंज करो, उसमें हम कितने अमाउंट ऑफ सॉल्यूट उसमें पूरे पूरे डिजॉल्व कर पाएंगे जब तक उसका डिजॉल्व होना बंद नहीं हो, तो वो कहलाएगी solubility. जैसे हमने वाटर लिया हुआ है और वाटर में शुगर को डिजॉल्व करना है, तो गिवन टेम्परेचर पर ही, बिना टेम्परेचर चेंज किए, बिना उसको गैस पर चढ़ाए, बिना हीटर पर चढ़ाए, उसमें यदि हम डिजॉल्व करते जा रहे हैं शुगर, और एक टाइम ऐसा आए जब शुगर का डिजॉल्व होना बंद हो जाए, शुगर नीचे, शुगर पार्टिकल प्रेसिपिटेट होना शुरू हो जाए, नीचे बैठना शुरू हो जाए, तो उसी केस को हम कहेंगे solubility. उसमें हमने जितने ग्राम डिजॉल्व किया है given amount of given volume of water में, तो उस वॉल्यूम ऑफ वाटर में उस शुगर का solubility हो गई वो।
उस गिवन टेम्परेचर पर, यानी टेम्परेचर हमें कांस्टेंट रखना है। तो maximum amount of solute that can be dissolved, लिखेंगे आप लोग ध्यान से सुन के, maximum amount of solute that can be dissolved in the given amount of solvent at the given temperature is called solubility. Maximum amount of solute that can be dissolved at a give in the given amount of solvent at a given temperature is called solubility. अब यहाँ पर बात आ जाती है कि solubility हमारा एक तरह से साफ-साफ दिख रहा है कि this is a saturation point. यहाँ पर सैचुरेटेड सॉल्यूशन बन जाता है। जब और ज़्यादा अमाउंट में हम सॉल्यूट को डिसॉल्व नहीं कर पाए given amount of solution, uh, solvent में, तो उसको सैचुरेटेड सॉल्यूशन कहा जाता है। और सैचुरेटेड सॉल्यूशन में हमने क्या देखा है कि शुगर का डिसॉल्व होना बंद हो चुका है और शुगर नीचे प्रेसिपिटेट हो रहा है। इसका क्या मतलब है? क्या आप डिसॉल्यूशन नहीं हो रहा है? तो यस, डिसॉल्यूशन तो हो रहा है। कोई भी प्रोसेस स्पॉन्टेनियस होता है वो चलता रहता है। तो फिर नीचे प्रेसिपिटेट क्यों हो रहा है? तो इसका मतलब यह है कि नीचे प्रेसिपिटेट यदि हो रहा है तो जितने अमाउंट में शुगर अब डिसॉल्व हो रहा है उस सॉल्वेंट के अंदर, वाटर के अंदर, उतनी अमाउंट में वाटर में जो शुगर प्रेजेंट है वो वापस डिसॉल्यूशन से हट रहा है, यानी नीचे बैठता जा रहा है। तो एक्चुअली वाटर के अंदर जो शुगर है वो नीचे बैठता है जब हम एक्स्ट्रा शुगर उसमें डालते हैं और उसको डिसॉल्व करते हैं। यानी यहाँ पर दो प्रोसेस एक साथ चल रहा होता है, एक तो हमारा डिसॉल्यूशन का, दूसरा प्रेसिपिटेशन का। तो दोनों प्रोसेस सेम स्पीड पर चलता है और सेम स्पीड पर दो प्रोसेस अपोजिंग प्रोसेस का चलना, ये जो कंडीशन, ये जो स्टेट है, इक्विलिब्रियम स्टेट कहलाता है। यानी solubility can be found at equilibrium state, यानी solubility में इक्विलिब्रियम स्टेट में सॉल्यूशन पहुँच जाती है। इस बात को ध्यान में रखेंगे। अब यहाँ पर आएगा सर solubility को हम कैसे पता कर सकते हैं कि कब किसकी solubility कैसी होगी, यानी उसको फैक्टर्स अफेक्ट करने वाले क्या-क्या हैं solubility को। तो हम जो बेसिकली पढ़ेंगे दो तरह के सॉल्यूशन के लिए, एक तो हम पढ़ेंगे सॉलिड इन लिक्विड, और यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, फैक्टर्स अफेक्टिंग। तो solubility के फैक्टर्स अफेक्टिंग देख रहे हैं, और पहले हम देखेंगे सॉलिड इन लिक्विड के लिए और दूसरा देखेंगे गैस इन लिक्विड के लिए। लिक्विड इन लिक्विड के लिए solubility का केस पॉसिबल नहीं है, सॉलिड इन सॉलिड के लिए solubility का केस पॉसिबल नहीं है, गैस इन गैस के लिए solubility का केस पॉसिबल नहीं है। इसको भी मैं एक्सप्लेन करूँगा क्यों। तो चलिए सबसे पहले हम सॉलिड इन लिक्विड के लिए देखते हैं। तो सबसे फर्स्ट फैक्टर हमेशा नेचर आता है, nature of solute and solvent. यहाँ पर आप nature of solute and solvent यानी बेटा क्या लिया जा सकता है? Solid and liquid. यदि आपको किसी से दोस्ती करनी हो तो आप क्या करेंगे? अपने जैसों को ढूंढेंगे। आप यदि बात करने वाले हैं, शायद नहीं होंगे आप लोग, मैं हो सकता है झूठ बोल रहा हूँ, लेकिन हो सकता है बात करने वाले हो तो मेरी बातें सच हो सकती है। तो यदि आप बात करने वाले हैं तो बात करने वाले को ढूंढेंगे, और कुछ करने वाले हैं, सिनेमा देखने वाले वगैरह वगैरह, तो उन्हीं को ढूंढेंगे आप, कौन देखता है क्या करता है, उसके साथ मिंगल हो जाएंगे, डिजॉल्व हो जाएंगे, उसके साथ एक ग्रुप बना लेंगे। लेकिन पढ़ने वाले होंगे, शायद कम होता है आजकल, ठीक है, तो पढ़ने वाले होंगे तो पढ़ने वाले के साथ आपकी ग्रुप अपने आप बन जाएगी। यानी क्या है, यदि सॉल्यूट और सॉल्वेंट का नेचर सेम हो, यदि एक पोलर है दूसरा भी पोलर है, पोलर इनटू पोलर डिसॉल्व हो जाएगा, नेचर सेम है। एक नॉन पोलर है दूसरा भी नॉन पोलर है, डिसॉल्व हो जाएगा कंप्लीटली। वहां पर solubility को निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है, क्योंकि वहां पर दोनों एक दूसरे में इजीली डिसॉल्व हो रहा है, कंप्लीटली मिसिबल है, तो शायद इक्विलिब्रियम लाना पॉसिबल भी नहीं होगा। तो वहां पर मिसिबिलिटी, solubility बहुत हाई होती है। लेकिन यदि जरा सा नेचर के अलग है तो solubility नहीं हो पाएगी। एक यदि हाइड्रोजन बॉन्ड बना रहा है, दूसरा भी हाइड्रोजन बॉन्ड बना रहा है, तो solubility हाई है। बट या दूसरा केस क्या है, जब हम सॉल्वेंट के पार्टिकल में जो अट्रैक्शन फोर्स है पहले से, जैसे वाटर सॉल्वेंट है, वाटर वाटर के पार्टिकल में, प्योर वाटर में एक अट्रैक्शन फोर्स पहले से बना हुआ है जो कि हाइड्रोजन बॉन्ड है, हाइड्रोजन बॉन्ड वहां पर है। और दूसरा मान लेते हैं NaCl है, उसमें भी एक अट्रैक्शन फोर्स बना हुआ है। लेकिन जब इन दोनों को एक दूसरे में डिसॉल्व करते हैं, वाटर में जब NaCl को डिसॉल्व करते हैं तो NaCl हमारा आयन में ब्रेक डाउन हो जाता है, एंड आयन का फोर्स और इधर वाटर भी आयन में ब्रेक डाउन हो जाएगा, उनके आयन का अट्रैक्शन फोर्स ज़्यादा हो जाता है उनके अपने प्योर फॉर्म सॉल्यूट और प्योर फॉर्म सॉल्वेंट से। यानी जब सॉल्यूट सॉल्वेंट इंटरेक्शन, जब सॉल्यूशन बनाए तो वो ज़्यादा हो जाए प्योर सॉल्यूट के अट्रैक्शन फोर्स आपस में और प्योर सॉल्वेंट के अट्रैक्शन फोर्स आपस में, यानी प्योर NaCl का फोर्स अट्रैक्शन आपस में और प्योर वाटर का अट्रैक्शन फोर्स आपस में, इनसे ज़्यादा हो जाए, जब दोनों को मिलाएं NaCl और वाटर के बीच का फोर्स, तो solubility हाई होती है, वहाँ पर solubility हाई हो जाएगी। लेकिन यदि नेचर बिल्कुल, यानी आयन और आयन फोर्स या ion hydrogen bond force generally high हो सकता है, लेकिन जनरली दोनों को आयन आयन होना चाहिए, यह ज़्यादा बेटर कंडीशन है। यानी अट्रैक्शन फोर्स या तो ज़्यादा हो या नेचर सेम हो जाए तभी solubility हाई होगी, अदरवाइज solubility डिक्रीज होती जाएगी और अप्रिसिएबली डिक्रीज होगी। यदि हम वाटर में CO2 को मिक्स करें तो CO2 हमारा नॉन पोलर है तो सॉल्युबल है ही नहीं, बहुत ही नेग्लिजिबली सॉल्युबल है। लेकिन यदि हम HCl को डिजॉल्व करें तो ईजिली डिजॉल्व हो जाता है, क्योंकि HCl आपका आयन में ब्रेकडाउन हो जाता है। वहीं पर अल्कोहल को डिजॉल्व करें वाटर में तो डिजॉल्व हो जाता है, है ना, क्योंकि अल्कोहल भी वहाँ पर क्या बनाएगा, हाइड्रोजन बॉन्ड, और वाटर भी हाइड्रोजन बॉन्ड बनाएगा। बट अल्कोहल में यदि कार्बन एटम का नंबर बढ़ता है तो solubility कम होती जाती है, क्योंकि वहाँ पर क्या हो रहा है, कार्बन चेन का नम, कार्बन चेन के बड़े होने की वजह से हाइड्रोफोबिक पार्ट वाटर में बढ़ता जा रहा है, तो वहाँ पर फिर solubility अप्रिसिएबली डिक्रीज होनी शुरू हो जाती है। यानी यहाँ पर क्या है, क्या निकल के आया, मेन चीज लाइक डिसॉल्व्स लाइक, यानी polar into polar, non polar into non polar, hydrogen bonded into hydrogen bonded, ion ionic into ionic, ऐसे करके लिया जाएगा। सेकंड क्या है हमारा, तो सेकंड हम ले सकते हैं यहाँ पर टेम्परेचर। तो सॉलिड और लिक्विड के सॉल्यूशन को टेम्परेचर जो है अप्रिसिएबली चेंज करता है। यदि टेम्परेचर बढ़ाएँगे तो सॉलिड की solubility लिक्विड में डिजॉल्व ज़्यादा हो जाएगी। अब ऐसा क्यों? क्योंकि हम देखते हैं कि लिक्विड की जो एंट्रोपी है, उसके पार्टिकल की जो फ्रीडम है वो ज़्यादा है। अब यदि सॉलिड को टेम्परेचर मिलता है तो उसके पार्टिकल की भी फ्रीडम ज़्यादा होती है, यानी पार्टिकल ब्रेक डाउन होगा स्मॉलर पार्टिकल में, और लिक्विड के बीच का वॉल्यूम बढ़ता है, जिससे उसमें और ज़्यादा अमाउंट में सॉल्यूट डिजॉल्व हो सकता है। तो लिक्विड एक्सपेंड करता है और सॉलिड हमारा बहुत ही स्मॉल पार्टिकल में ब्रेकडाउन होता जाएगा, जिससे कम स्पेस में ज़्यादा पार्टिकल आते जाएँगे और जिससे solubility बढ़ती जाएगी। ये बात है, यानी टेम्परेचर आपका डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है solubility of solid into liquid. अब थर्ड फैक्टर हमारा आ जाता है प्रेशर का। तो यदि हम प्रेशर की बात करें तो सॉलिड एंड लिक्विड दोनों ही इनकॉम्प्रेसिबल है, दोनों ही इनकॉम्प्रेसिबल है। वैसे देखा जाए तो लिक्विड कुछ ना कुछ कॉम्प्रेसिबल होगा, लिक्विड कुछ ना कुछ कॉम्प्रेसिबल होगा, क्योंकि पार्टिकल के बीच में डिस्टेंस सॉलिड के कंपैरेटिवली ज़्यादा है, बट कॉम्प्रेसिबल इतना ज़्यादा नहीं है कि कोई अप्रिसिएबल चेंज आए, फिजिकली कोई अप्रिसिएबल चेंज आए। तो इसलिए प्रेशर जो है solubility को किसका, सॉलिड इनटू लिक्विड को अफेक्ट नहीं करता है, क्योंकि सॉलिड और लिक्विड दोनों को इनकॉम्प्रेसिबल माना जाता है, बट लिक्विड हमारा थोड़ा सा कॉम्प्रेसिबल है लेकिन नेग्लिजिबली, कोई अप्रिसिएबल चेंज नहीं आ पाता है, इसलिए हम इनकॉम्प्रेसिबल मान रहे हैं। तो दोनों ही हमारा इनकॉम्प्रेसिबल है, इसलिए इसका क्या होगा, नो इम्पैक्ट।
In case of only solid into liquid. इस बात को ध्यान में रखना है। तब जरा हम इसी को देखते हैं गैस इनटू लिक्विड के लिए। यदि हम किसी गैस को डिसॉल्व करने जा रहे हैं लिक्विड में तो फर्स्ट फैक्टर सेम रहेगा, nature of gas and liquid same तरह से बिहेवियर करेगा, यानी लाइक डिसॉल्व्स लाइक यहां भी फॉलो होगा, इसमें कोई भी चेंजिंग नहीं है। सेकंड फैक्टर हमारा टेम्परेचर का। अब यहां पर हमें ध्यान यह रखना है कि हमारा सॉल्यूट जो है वो है गैस और सॉल्वेंट कौन है, लिक्विड। तो सॉल्वेंट में अट्रैक्शन फोर्स गैस के कंपैरेटिवली ज़्यादा है, तो गैस को क्या करना पड़ेगा, अपने अट्रैक्शन फोर्स को डिक्रीज करना पड़ेगा, पार्टिकल को ज़्यादा क्लोज आना पड़ेगा, तभी आपका लिक्विड में वो गैस डिसॉल्व हो पाएगा, यानी उसको अपनी एंट्रोपी कम करनी है। अब जरा सोचिए, हम टेम्परेचर बढ़ा रहे हैं तो टेम्परेचर क्या करता है, पार्टिकल के बीच के डिस्टेंस को बढ़ाता है, पार्टिकल को ज़्यादा फ्री करता है, उसको फ्रीडम कम करनी है, पार्टिकल के बीच के अट्रैक्शन फोर्स को बढ़ाना है गैस को, तो टेम्परेचर क्या कर रहा है, उसके अट्रैक्शन फोर्स को और ब्रेक कर रहा है, लेकिन उसको तो अट्रैक्शन फोर्स बनाना है। क्लियरली ये क्या कर रहा है, इनवर्सली प्रोपोर्शनल कर रहा है, यानी टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो solubility गैस की लिक्विड में कम हो जाएगी, क्योंकि गैस को क्या करना था, अट्रैक्शन फोर्स बढ़ाना था, जो कि पॉसिबल है उनके क्लोज आने पर, और क्लोज तभी आ सकता है जब टेम्परेचर कम रहे। तो टेम्परेचर बढ़ेगा तो क्या होगा, पार्टिकल के बीच का डिस्टेंस बढ़ रहा है, जिससे उसकी solubility लिक्विड में कम हो जाएगी। तो टेम्परेचर आपका इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है solubility of gas into liquid, इस बात को ध्यान में रखेंगे। अब जरा हम प्रेशर को लेकर आते हैं आगे। प्रेशर का जो इफेक्ट होगा solubility ऑफ गैस पर वो काफ़ी ज़्यादा होगा, और pressure generally solubility of gas को बढ़ाता है। इसको हम ज़्यादा डिटेल में नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, क्योंकि ये एक लॉस से रिलेटेड है। लॉस से रिलेटेड होने की वजह से प्रेशर का इफेक्ट solubility ऑफ गैस पर क्या होगा उसको हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। अब यहाँ पर हम एक बात को कंसिडर कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर बताया था स्टार्टिंग में कि लिक्विड लिक्विड सॉल्यूशन के लिए हम solubility नहीं देखेंगे। इसका क्या रीज़न था, उसमें कभी भी इक्विलिब्रियम नहीं आएगा, कभी भी सैचुरेटेड सॉल्यूशन नहीं बन पाएगा। जैसे यदि हम लिक्विड मान लो मिल्क है, उसको हम, उसमें हम वाटर को डिसॉल्व कर रहे हैं, तो क्या गिवन मिल्क में कभी भी वाटर डिसॉल्व होना बंद होगा? क्या वाटर कभी नीचे प्रेसिपिटेट हो पाएगा?
तो नहीं हो पाएगा। तो क्लियरली उसमें कभी भी इक्विलिब्रियम यानी सैचुरेशन पॉइंट नहीं आ पाएगा। इस वजह से लिक्विड इनटू लिक्विड सॉल्यूशन को हम कंसिडर solubility के केस में नहीं करेंगे और वहाँ पर solubility नहीं आ पाएगी। अब मैंने यहाँ पर यह भी बताया था कि यदि मान लीजिए हमारा ऑयल है लिक्विड में और उसको हम वाटर में डिसॉल्व कर रहे हैं, तो वाटर में ऑयल जो है ऊपर एक लेयर बना लेता है अलग से, वो डिसॉल्व नहीं हो पाता है। यदि डिसॉल्व नहीं हो पाएगा तो वो तो पहले से ही इक्विलिब्रियम पर है, एक तरह से पहले से ही सैचुरेटेड फॉर्म में है, तो वो तो डिसॉल्व हो ही नहीं रहा है, यानी प्रोसेस आगे चला ही नहीं जरा भी। तो क्या इसको हम solubility मानेंगे? तो नहीं मानेंगे, यानी ये ऑलरेडी इक्विलिब्रियम पर है, ये हमारा रिवर्सिबल प्रोसेस है, ऑलरेडी इक्विलिब्रियम पर है, इसलिए इसमें solubility को कंसिडर नहीं किया जाएगा। किसी भी लिक्विड लिक्विड सॉल्यूशन के लिए, चाहे वो मिसिबल हो चाहे कंप्लीटली मिसिबल हो, कभी भी हम solubility को नहीं कंसिडर कर पाते हैं। अब सॉलिड इनटू सॉलिड में भी यही केस आएगी, दोनों को आप मेल्ट करेंगे तो क्या कभी एक सॉलिड दूसरे को डिजॉल्व होने में मना करेगा? तो कभी नहीं। क्या उसमें कभी सैचुरेशन आएगा? तो नहीं, क्योंकि उसको लिक्विड फॉर्म में लेकर आप डिजॉल्व कर रहे हैं। यदि हम सॉलिड फॉर्म में लेकर ही डिजॉल्व कर रहे हैं, तो क्या चावल में कंकर, क्या उसमें कभी डिजॉल्व होना बंद होगा, कभी मिक्स होना बंद होगा? तो नहीं हो पाएगा। तो क्लियरली वहाँ पर भी सैचुरेशन पॉइंट नहीं आ पाएगी, इसलिए वहाँ भी solubility को कंसिडर करना पॉसिबल नहीं है। अब गैस के बेस, बेसिस पर देखें, gas into gas, air into air, तो उनके बीच में इतना ज़्यादा स्पेस है, उसकी solubility इतनी ज़्यादा होती है, इतने ज़्यादा दूसरा गैस एक गैस में डिजॉल्व हो सकता है कि इनफाइनाइट की तरह काम करता है वो, तो वहाँ पर solubility इनफाइनाइट हो सकती है, यानी solubility को मेजर करना पॉसिबल नहीं हो पाता है, इसलिए उसको हम प्रैक्टिकली लीव कर देते हैं, यानी वहाँ पर भी solubility को नहीं देखा जाता है। इसलिए नहीं दो तरह के सॉल्यूशन के लिए हम solubility को देखा था हमने, solid into liquid and gas into liquid, जिसमें इक्विलिब्रियम पॉइंट आ सकता है। तो thank you, मुझे लग रहा है कि आप लोगों को अच्छा समझ आया होगा, तो प्लीज़ इसको वॉच करें, अच्छी तरह से समझें, नोट्स बनाएं और अपने दोस्तों में भी शेयर करें यार। सब्सक्राइब भी करना है, लाइक करना है, जिससे अपने दोस्तों में भी शेयर करें, दोस्तों को भी अच्छे मार्क्स आएँ। ये आपकी भी जिम्मेवारी बनती है, आपके दोस्त आपसे पीछे रह जाएं तो this is not a good thing. तो प्लीज़ इसको शेयर करें और आगे बढ़ते रहो, मेरा प्रोत्साहन करें।
हेलो स्टूडेंट्स, आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आ रहा होगा, आपको समझ भी आ रहा होगा, ये मुझे पूरा विश्वास है।
धन्यवाद।
और समझ आया है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके और मुझे प्रोत्साहन मिले, मैं आप लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा काम कर सकूं, ज़्यादा से ज़्यादा आप लोगों के लिए वीडियोज़ बना सकूं। मैं बहुत कुछ लेकर आने वाला हूं इसमें, इसको सब्सक्राइब और शेयर कीजिए। धन्यवाद देखने के लिए।